नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। chhattisgarh में जो पारा है सियासत का वो बेहद ही ज्यादा माहौल के साथ गर्म होता हुआ जा रहा है। वहां पर इस सियासी पारे में अब एक अनूठी पहल भी दिखाई दे रही है। bhupesh baghel को लेकर के बीते दिन बड़ी खबरें आ रही थी कि वो कांग्रेस का साथ छोड़ सकते हैं, लेकिन अब उसी बघेल को लेकर के एक बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर वो bjp को लताड़ लगाते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि chhattisgarh में विधानसभा के मानसून सत्र के बीच chhattisgarh मुख्यमंत्री bhupesh baghel शनिवार को दिल्ली रवाना हुए थे। राज्य के वरिष्ठ कांग्रेस विधायक टी एस सिंहदेव के पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग ने इस्तीफा देने के बाद सियासी हलचल तेज है। टी एस सिंहदेव पहले से दिल्ली से मौजूद थे। टी एस सिंहदेव की दिल्ली में मौजूदगी के बाद cm bhupesh baghel और पार्टी आलाकमान की मीटिंग के कई सियासी मायने लगाए जा रहे हैं। इसी बीच बीते रविवार को सीएम बघेल रायपुर लौटे। रायपुर में मीडिया से चर्चा में मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने कहा कि हिमाचल प्रदेश की जिम्मेदारी जो मुझे आई सी सी द्वारा दी गई है, उनको लेकर के दिल्ली की बैठक में चर्चा हुई। बैठक में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर के बातचीत की गई। चुनाव किस प्रकार संगठन के साथ मतदाताओं के बीच जाना है, किन किन मुद्दों को लेकर जाना, इन सभी विषयों पर चर्चा हुई। केंद्र सरकार द्वारा वरिष्ठ नागरिकों को रेल यात्रा में पचास प्रतिशत सुविधा को खत्म किए जाने पर सीएम ने कहा कि वैसे ही रेल बंद कर दिए गए हैं, हजार ट्रेनें पहले ही बंद है और अब जो सुविधाएं मिल रही हैं वो भी बंद है। टिकट और प्लेटफॉर्म में टिकट के दाम दोनों में बढ़ोतरी हो गई। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि तमाम मुद्दे आप लोग के सामने। अब यहाँ पर किस तरीके से bjp पर बार बार निशाना साधते हुए यहाँ पर bhupesh baghel नजर आ रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ एक और खबर थी जहां पर जो है bhupesh baghel जहां एक विधायक को अपने पाले में खींच चुके हैं bjp के, वहीं अब उनसे कयास यही लगाए जा रहे हैं कि उनके पास और भी कई विधायक होंगे। इन इनको लेकर के जब उनसे मीडिया ने पूछा कि क्या आपके पास और भी ज्यादा जो है विधायक की यहाँ पर खेमे में मौजूद है जिनको आप खींच सकते हैं bjp से, तो यहाँ पर उन्होंने बोला कि देखते जाइए आगे आगे होता है क्या। तो ये मुद्दा हमारे सामने रहा। इस पूरे मुद्दे पर आप लोग की क्या राय है आप हमें कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। और यहाँ पर जब हमने इस पूरे मुद्दे पर हमने भी नजर डाला तो यहाँ पर साफ जाहिर हुआ कि यहाँ जो है bhupesh baghel के अब तेवर जो है वो bjp के लिए भी बदल गए हैं। जहां पर कयास ये लगाए जा रहे थे कि कांग्रेस को बघेल से जो है यहाँ पर धोखा मिल सकता है, वही बघेल से अब यहाँ पर जो है पार्टी बेहद ही खुश नजर आ रही है। वो bjp जो है वो बार बार इस पूरे मुद्दे पर जो है वो अपनी प्रतिक्रिया देती हुई भी नजर आ रही है। दूसरी तरफ उस प्रतिक्रिया पर लगाम लगाने का काम बघेल बखूबी कर रहे हैं। आप लोग का क्या कहना है हमें तर्क में जरूर बताइएगा। फिलहाल ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए S P nine news.